यह जो व्यक्ति बीमार लेटा हुआ है इसको brain hemorrhage हुआ है यह उत्राखंड का रहने वाला है इसका नाम बहादुर राम है और जाति दलित है पिथोरागड डिस्टिक हॉस्पिटल में भरती होने के बाद पता चला की से brain hemorrhage है brain hemorrhage की वो लेकर पिथोरागड अस्पताल में क्या बिवस्था है क्या इस्थितिया है आप ये जान लें कि पिथोरागड च्छित्र की आबादी करीब 5 लाग है और 5 लाग की आबादी इस सबसे बड़े अस्पताल पर निर्भर है और यह वह राज्य है जहां के मुख्यमंत्री जो नए नवेले मुख्यमंत्री अभी बनाए गए हैं वो जो जिन्स की काच्छेद देखते हैं या जो कोरोना को महामारी नहीं मानते और जो मानते हैं कि सादू संत्रों से महामारी नहीं फैलती उनके अपने राज्य के जिले की क्या इस्थिति है एक बानगी आप ये देखिए अभी मैं डिश्टिक हॉस्पिटल पिथोराकर में हूँ और ये एमर्जनसी रूम है अभी आप जिनको देख रहे हैं आप इनको देखकर आप इनकी कंडिसन का अंदाजा लगा सकते कि इनको सास लेने में दिक्कत हो रही है और डॉक्टर ने इनके बारे में बताया कि इन पर इनको ले जाने के लिए यहां पर एम्बुलेंस नहीं मिली ना प्राइवेट एम्बुलेंस नहीं सरकारे एम्बुलेंस और यहां पर क्या ओरए टिश्टिक हॉस्पिटल की थरह अगड़के ना अधिकारी हमारे किसी काम के काम के रहे हैं और इतने जो चार-चार करेंगे तमाम तरह की चीज़े करेंगे इस कोरोना की टाइम में भी सरकार ने सुविधा कैसी प्योस्ता कर रखी आप आप खुदी देख सकते हैं यहां पर जो इनके पत्नी है वह आगे से रोने में हैं और क्या कर दियाएगा इस देश का और इस राज़े का यहां के थड़करास नेताओं ने और आज भी आज भी मलब यहां पर एक आम आज भी इतना मलब परिसान हो गया कि वो आप जाए कहा है इनसाब के लिए पुरा सिस्टम फेल हो चुक है इसके आगे और अब भी हम एक लास् इनको जो भीमारी हो गई है brain hemorrhage बता रहे हैं और इसके लिए neurologist की आफ सकते होती है उस डॉक्टर की आफ सकते होती है और वो डॉक्टर पिठोरगण में है नहीं उसके लिए हमें सुसला तिवारी जाना ही है और कोई दूसरा हमारे पास option नहीं है लेकिन सुसला थिवार आपको बताया बताने वाले ने कि क्या स्थिती है यह इतनी ही हालत बात खत्म नहीं होती बात इससे आगे भी बात यह है कि जब पिडित के परिवार के लोगों ने डीजी हेल्थ से बात की यानी उतरा खंड डीजी हेल्थ उतराकंड डाइरेक्टर जन्रल हैल्थ से जब बात की और बाच्शित का जो परड़ाम निकल कर सामने आया है वह और दिल्चस्प है और हम अपनी तरफ से कुछ आपको बताएं उससे ज़्यादा जरूरी है कि आप खुद सुनें डीजी हैल प्रिती बहुगुणा का क्या विचार है से मरीजों को लेकर क्या सोचती है उनकी IQ लेवल क्या है उनकी जानकारी का क्या स्तर है और यह वही जिला है पिठावरागर जहां चार विधायक एक लोगसभासांसद और एक राज्यसभासांसद आते हैं यानि कुन मिला के राज्य और देश के प्रतनिधितों को मानें तो 6 लोग इस 5 लाग की आबादी का प्रतनिधितों करते हैं लेकिन वहाँ एक ब्रेन हेमरेज का मरीज किस हालत में क्यों करके पहुँचता है आप देख चुके हैं अब डिजी हेल्थ राज्य की सबसे जन्मदार अधिकारी सरवोच पद पर बैठी हुई अधिकारी का क्या रियक्सन है जराए एक बार इसे सुनिए और फिर आपको समझ में आएगा कि देव भूमी में कैसे लोग दया के पात्र बनते चले जा रहे हैं देव भूमी में कितना मुस्किल होता है जीना और इलाज कितना मुस्किल है उसकी यह एक बानगी आपको समझ में आएगा परसों को डिश्टिक होस्पेल पितोर अगर में नीरोलोजिस्ट ना होने के बज़े से हमारी चेचा की डेस हो गई है मैं किया रहोगा यहां पर लाखों के आबादी कम से कम पाथ-छे लाख लोग इस पितोर जिले में रहते हैं और इतना बड़ा होस्पेटल है जिस्टिक यहां पर लेकिन नीरोलोजिस्ट नहीं है डॉक्टर है एक मेना बच्चे अच्छा आपकी बात बात बहुत जल्दी लगने वाला हो तो समय लगेगा लेकिन लग जाएगा आप यहां सीटी स्कैन ठीक है पर इशान हो जाएगा लेकिन आपको मालूम है ने निरोलोजिस्टिक बे तो दे नहीं सकते ना वाँ पपा दे निरोलोजिस्ट का पतका होता है मेडिकल कॉलेज इसमें होता है ठीक है ठीक है तो मेडिकल कॉलेज तो ने भगवा भवान की देशे साथ ठोड़ागर में मेडिकल कॉलेज का प्रक्रिया चल रही है आज के दस सार गेंदे शाहते पर जरूर आज़ागा लेजाना लेजाना है तो हमें एंबुलेंस तक नहीं मिल पाई हमें हल्दोने ले जाने के लिए ऐसा मैं पता करूंगी ऐसा कैसे क्योंकि ऐसा होता देखो 108 से आप जा सकते थे 108 मिलती है ना आप 108 को लेके चली जाते है तो क्यों नहीं ऐसा क्या हुआ एक 108 को नहीं बुलवाया था आप में हमने जुलागार से पिथरागर्द के लिए 108 मिल गई थी लेकिन जब डॉक्टर ने बताया कि इनको ब्रेन हैम्रेज है आपको तुरंत पिथरागर्द से हल्दोने ले जाना है तो हम उसके रहे हम एंबुलेंस के इंपिजार करते रहें कि एक बार बताये कि 5-6 बजे मिले है या तो डॉक्तर की व्योसता हो जाए यह पर निर्यवलोजिस हो जाए नुकूरसूस sorgen में भूफिया स्यवन की त उपर भी चड़ा हो रही है लेकिन इसके लिए सर्कार पर कोसिच पर हो आपके लिए हैलें सिब्स बिल्कूल पर करनी होने है जाए है यह सुझाइल हम लोग को सुझे मों भी по ढानों कहां हैicting कि इसने भी काड हो रहा प्रुकरिया की है वहाओ बंधी प्रक्रीया होती है टीक है अब तक कितने लोग में आप बताई ना कि अने मेर की हमलोग नोग मरते रहें पर हम लोग हम centered करता है क्यों होती और सरकार का क्राम आती है हमारी इसना ऩिस्टम है ऊप आप अम बार की लिख सकते हैं ऐसे लिख सकते हैं आप कर सकते हैं और यहां पर आपका देखे तो तरह रहा है नहीं आपके पिछोड़ागर इंट हो रहना यहां पर तावर खड़े होगा है वह बहुत ज़जी मेडिकल कॉलेज़ बनेगा जब नारिकल फालेट बन जाएगा तो नीरोलोजिस्टी आजाएगा आपका सिटी स्केंट सब आजाएगी फोरा बेटा क्योंकि देखो मैं क्या कहूं इस मामने में ये मैं तो एज़ा हैल्थ की मुख्या होते हुआ होते हुआ मैं ये बोल सकती हूँ कि चलो यदि आपको ए अपनी सिस्टन से एपको ऐसा लगता है कि आप को आपको मैं मापी माह गळेगी फिर भी मैं काऊंगी هा हमें काम करना का मुझे ऐसा कुसी लगटा इसा ना का क編 पता करोदो हुआ थीक है लेकिन हाँ हरका कोही नी चाहता है चिंपर में कब किसके साथ हो जाता है चलते च अपने जिन्दिगे के साथ लड़ते रहे वह पांचे गंटे तक वहाँ पर लगता है कि अगर उनको निरोजोजित मिलता यह सुविधा अगर मिलते ना वो बच जाते हैं यही यही मुझे परिशान कर रहे है कि यह तो अचाने का समझ रहे हैं, बिलकुल समझ रहे हैं आपकी बाल, लेकिन इन चीजिए ओने के लिए इस तिले प्रयास हो रहा है लेकिन इतनी ज़दी यह चीज आविलेबल फोड़ा है मैं यह क्यारा रहा ना, आप अधिकारी और यहां बड़े-बड़े बिद्वान लोग हैं हमारे प्रास्मिक्ता किसमे होने चाहिए, हमें पहले सबसे पहले जिन्दिके को बचाना है या क्या हमें दूसरा काम हमारे प्रास्मिक्ता सबसे पहले यह होना चाहिए ना, बहले हम अन्य सारे चीज़े रोकते हैं जहांपर जान बचाने की बात हैं वो काम सुबसे पहरा होना जाए है लेकि इन काम मेंiblical क्यों हो रहा है हम सब अगवान वरोसे चल लेए आपर कुछ ने मैं ये आप इस इस बात पे अरही है मैं इस बात के पर संज्ञान ले रहे है पर आपकी बाद समझ गया है, इस समय की जकर में कितने हजारों लोगों को कुरूबानी देनी पड़ीगी, यह सवाल है, और इन मौतों का जिम्मेदार कौन है, यह तो किसी को जिम्मेदारी लेनी पड़ीगी ना, अब घरका जो कमाने वाला आदमी था, वो दो बच्चे हैं उनके, अब उनकी जिम्मेदारी कौन लेगा, यह हमारी नाकामी की बज़े से उनकी मौत हो रही है, उनको बचाई जा सकता था, तब तक यह बात है कि हम ही लोग क्यों मरें, यह दिक्कत है, और मैंने पता रहे हैं कि हम एक सिटिजन हैं, हम इमानदारी से हमें सरकार को टै वह क्या करेंगा, आप अपती हैं कि ढ़िए पर बेदा मैं आपकी बात को समझ रही हूँ और इस बात के मैं जो भी आपने मिझे बचाएं लेके आगे मैं बात कर लीगी यह सकती हूँ, यह बैसे आपने बचाई के मिलें इसके उनका अब फ़ी पता कर रही हैं, जब क्या चीजिया हमारे एसी होता है कि हमारे गिए अजी पर फदें उर्ग कोछता है तो अजह को जाए है तो भी बहुत होता है अगर्द सबाइक कर्या हम फिर ची चाजा काना नाम भजा estar एक उपना नाम में आपने से मेरे को मैसेज कर दिए इसमें इसी मेरा वर्षक नमबर है मैंने वो जो न्यूज के लिंक है वो मैंने वीडियो आपको सेंड कर रखे है उसमें अगर वो न्यूज है आप यहाँ पर जो सीमो को फॉन नमल उन्होंने अभी तक कुस कॉंटे करने के वी कोशिश नहीं कि उन्होंने सीमो को पता है यहां के डिश्टी के सभी लोगों पता कि ऐसी प्रोब्लम हो गई है लेकिन यहां का पुरा सिस्टम यह मलब ऐसा लगदा है कि इन्सान नहीं कोई चीज नहीं पच्छी अब यहां पर क्या होता ना इसमें कोविड से लोग परेशान है अब लोग ओवर हम आज चुटी है कहीं सारी लोग चुटी मना रहे हैं हम लोग आफिस में बैठे हैं जो बैठे हैं कि हम कोविड के इसको भी प्रेशान हो जो कोविड में क्या करना चाहिए वो ठीक है दिए हमने ना डॉक्टरों को बगवान का दर्जाते रखे लगवलों को हम बगवानी मानते हैं इतना पड़ा सम्मान किसी को नहीं मिल दख़ा है और अग्राण वह ट्रग्वान आफिस मने करें हैं आसमे भगुवान में हमने एक अपनी स्क्रिग करी, अपने अपने प्रफेशिन में होता है, हम अपने प्रफेशन में, तो फिर कोई невिए, आप अपने रुबाज पर भज करते हैं। ठीक है, खोई नहीं में?」 लेकिन आप इसकी से आपकी बाते में जो भी होगा उतरवाई है यह तो सरकार उस परिवार को थोड़ा आर्थिक मज़द करें यह यह महला कुछ ऐसी हेल्प करें किससे क्योंकि अब अब हम उनकी सेचान तो बचाने पाई हम स्वास्त विभाग वाले ऐसा काम तो करनी सकते हैं हम को आर्थिक उसके तो नहीं कर सकते हैं ज्यादा ज्यादा आप डियम सी हो सकते हैं है ना उनको बता सकते हैं यदि कुछ वो कहीं काम करते हैं उनके बच्चे बच्चे इतने पड़े हैं तो उनको आशिक में जाती है जान दिया जाती, यदि राइंसे कर रहे हैं, तो सखाई उसे, है ना, और नहीं तो कुछ आप अपनी बाद दियन को रता है, यह दियन तो मुख्यों आता है, जिल्ला भी पारी तो आपके उसका दिस्ट्री का मुख्या होता है, जिए अपर आप अपने से बात के लिए आपका treatment part देश सकते हैं, मनीट रहो नहीं देश सकते हैं अब आपने अधिकारी की भी बात सुननी, भुक्तभोगी परिवारों की भी बात सुननी है और आपको समझ में आ रहा होगा कि असल में पांच लाख की आबादी जो पिथावरागड की है उसको बचाने के लिए, उसके इलाज के लिए बिवस्थाओं के कितनी चर्मराती स्थिती है और यह वो राज्य है, जो देव भुमी के नाम से जाना जाता है, जहां इस वक्त कुम्ब चल रहा है कुम्ब को सम्हालने में पूरी मसीनरी लगी है, लेकिन इन मरीजों को सम्हालने वाला कोई नहीं है वो कुम्ब कोरोना वाइरस का सबसे बड़ा सुरोत बन रहा है और ये मरीजों उत्राखंड को एक राज्य बनाते हैं, उनको कोई पूछले वाला नहीं है उत्राखंड के पिथवरागड से किसोर कुमार के रिपो